Hello students, welcome to MOS classes. आज हम सेवेंथ क्लास मैथ NCERT के चैप्टर नंबर वन इंटीजर्स के एग्जाम्पल नंबर टू को सॉल्व करेंगे। सेकंड एग्जाम्पल में हमसे कहा गया है find each of the following products. Product का मतलब होता है स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई करना। फर्स्ट पार्ट में हमें दिया गया है minus eighteen multiply by minus ten multiply by nine. हमें इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, तो इसके आंसर में सबसे पहले तो हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर एज इट इज लिख लेंगे। Minus eighteen multiply by minus ten multiply by nine is equal to. याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि चाहे हमें कितने भी नंबर्स दिए गए हों, एक टाइम पर हम दो ही नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम माइनस एटीन और माइनस टेन को मल्टीप्लाई करेंगे और इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा उसे हम नाइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हम बिग ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे minus eighteen multiply by minus ten और उसके बाहर हम लिखेंगे मल्टीप्लाई बाय नाइन, यानी कि पहले हम माइनस एटीन और माइनस टेन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। जब आप 18 को मल्टीप्लाई करेंगे 10 के साथ तो आपको मिलेगा 180। और याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब माइनस मल्टीप्लाई होता है माइनस के साथ तो जो आंसर आता है वो पॉजिटिव आता है। तो यहाँ पर हमें मिलेगा पॉजिटिव 180। ये मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आएगा और ये 9 भी एज इट इज आ जाएगा। अब हमें मिल गया है 180 मल्टीप्लाई बाय 9 और जब आप 180 और 9 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 1620, यानी कि इन तीनों नंबर्स का प्रोडक्ट है 1620। सेकंड पार्ट में हमें दिया गया है minus twenty multiply by minus two multiply by minus five multiply by seven. हमें इन चारों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले इसके आंसर में हम इन चारों नंबर्स को यहाँ पर एज इट इज लिख लेंगे। Minus twenty multiply by minus two multiply by minus five multiply by seven is equal to. अब हम इन चारों नंबर्स को दो दो नंबर्स के ग्रुप में बांट देंगे। Minus twenty multiply by minus two हम एक साथ रखेंगे और minus five multiply by seven हम एक साथ रखेंगे। इसके बाद इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा और इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा, फिर हम उन दोनों आंसर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। जब आप 20 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ तो आपको मिलेगा 40 और जब आप माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं माइनस के साथ तो जो आंसर आता है वो आंसर पॉजिटिव आता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा पॉजिटिव 40, ये मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आएगा। और जब आप 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 7 के साथ तो आपको मिलेगा 35 और जब आप माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं पॉजिटिव के साथ तो आपको जो आंसर मिलता है वो माइनस में आता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा माइनस थर्टी फाइव।
तो इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके हमें मिला पॉजिटिव 40 और इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके हमें मिला माइनस थर्टी फाइव। अब हम इन दोनों नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। जब आप 40 को मल्टीप्लाई करेंगे 35 के साथ तो आपको मिलेगा 1400 और जब हम पॉजिटिव साइन को मल्टीप्लाई करते हैं नेगेटिव साइन के साथ तो जो आंसर हमें मिलता है वो भी नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा माइनस वन थाउज़ेंड फोर हंड्रेड। तो जब हमने इन चारों नंबर्स को मल्टीप्लाई किया तो हमें आंसर मिला minus one thousand four hundred. Third part में हमें दिया गया है minus one multiply by minus five multiply by minus four multiply by minus six. हमें इन चारों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है। तो इसके आंसर में सबसे पहले हम इन चारों नंबर्स को यहाँ पर एज इट इज लिख लेंगे। Minus one multiply by minus five multiply by minus four multiply by minus six is equal to. अब हम इन दो नंबर्स को एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे और इन दो नंबर्स को एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे। जब आप वन को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ तो आपको मिलेगा फाइव, और जब हम नेगेटिव नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं नेगेटिव नंबर के साथ तो जो आंसर हमें मिलता है वो पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा पॉजिटिव फाइव, ये मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आ जाएगा। जब आप फोर को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ तो आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर, और जब हम नेगेटिव नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं नेगेटिव नंबर के साथ तो जो आंसर हमें मिलता है वो पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा पॉजिटिव ट्वेंटी फोर। तो इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके हमें मिला पॉजिटिव फाइव और इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके हमें मिला पॉजिटिव ट्वेंटी फोर। अब हम फाइव और ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई करेंगे और जब आप फाइव और ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो इन चारों नंबर्स का प्रोडक्ट है one hundred twenty. I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.